नमस्कार। जैसा कि हम सबको जानकारी है, आज पूरे विश्व के समक्ष कोरोना वायरस गंभीर चुनौती बन गया है। हमें कोरोना वायरस से भयभीत होने या घबराने की नहीं, अपितु सतर्क व सावधान, सावचेत रहने की आवश्यकता है। कोरोना वायरस का संक्रमण संपर्क में आने से फैलता है। कोरोना वायरस वैश्विक महामारी बन चुका है। इस चुनौती भरे समय में मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि कोटा बूंदी और देश की जनता स्वस्थ रहे, हर परिवार का व्यक्ति स्वस्थ रहे और सुरक्षित रहे। कोटा बूंदी की जनता से मेरा आग्रह है कि संक्रमण के प्रभाव से बचने के लिए हमें सतर्कता और सावधानी बरतने की आवश्यकता है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी जनता कर्फ्यू के साथ अन्य व्यापक उपाय देश की जनता को बताए हैं। मैंने संसद के अंदर भी सभी राजनीतिक दलों, सभी माननीय सदस्यों से आग्रह किया है कि वह अपने अपने क्षेत्र के अंदर इस महामारी का चुनौती का मुकाबला करने के लिए जनता के साथ खड़े रहें। इस महामारी को रोकने के लिए जिला प्रशासन ने, राज्य सरकार ने, केंद्र सरकार ने व्यापक इंतजाम किए हैं। कोटा बूंदी का प्रतिनिधि होने के नाते कभी भी किसी भी समय इस चुनौतियों के मुकाबले के लिए आपको मेरी आवश्यकता हो तो मेरे संपर्क सूत्र नंबर मैं दे रहा हूँ। कोटा से दिल्ली तक मैं हमेशा आपके साथ खड़ा हूँ, आपके साथ रहूँगा और हम इस चुनौतियों को मुकाबला करेंगे और हम कोटा बूंदी और देश की जनता को स्वस्थ रखने में कारगर कदम उठाने में कामयाब होंगे।